कैसे क्या चल रहा है दोस्तों, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? कैसी है Drishyam 2 movie? ओ भाई साहब क्या मूवी थी, मूवी ने एकदम दिमाग घुमा के रख दिया। Review for Drishyam movie, reviews trailer LC channel के एक और वीडियो में आपका स्वागत। कैसी है मूवी, क्या है स्टोरी, चलिए स्टोरी पर बात करते हैं। कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पर दृश्यम वन मूवी की स्टोरी खत्म हुई। मूवी की स्टार्टिंग में ही दृश्यम वन का थोड़ा सा रिकेप बताया जाता है कि दो अक्टूबर और तीन अक्टूबर को क्या हुआ था। साथ ही इस मूवी के कैरेक्टर को सेटअप करने के लिए फर्स्ट हाफ ऐसे ही निकल जाता है। फिल्म की स्टोरी सात साल आगे से शुरू होती है, जहां पर हमें पुलिस स्टेशन और विजय सलगांवकर का एक ऑफिस दिखाया जाता है, जहां पर विजय बैठा हुआ होता है। हमें सैम के पिता महेश देशमुख को दिखाते हैं, जो विजय से बात करने के लिए आए हुए होते हैं। फर्स्ट हाफ में हमें दिखाया जाता है कि केस को रीओपन किया जाता है। फर्स्ट हाफ के दस मिनट पहले ही Akshaye Khanna की एंट्री होती है। वहीं सेकेंड हाफ में मूवी के क्लाइमैक्स में जाते जाते हर सीन में हमें सस्पेंस देखने को मिलता है। हमें देखने को मिलता है कि एक गवाह और कुछ सबूतों के आधार पर विजय सलगांवकर और विजय के परिवार को पुलिस फिर से पकड़ के ले जाती है और उनसे पूछताछ की जाती है। इस पूछताछ में Akshaye Khanna की जो एक्टिंग दिखाई है और वो जो पूछने का ढंग बताया है, उससे पुलिस ऑफिसर के कैरेक्टर और रोल को अच्छे से निभाया है, वो देखकर मजा आ जाता है। विजय सलगांवकर का वीडियो कंफर्मेशन रिकॉर्ड किया जाता है तो उसमें वो बताता है कि उसी ने ही सैम की लाश को पुलिस स्टेशन के नीचे गाड़ा है। वहीं मूवी के क्लाइमैक्स में कहानी को दो अलग अलग तरह से घुमाया जाता है, वो देखकर एकदम मजे आ गए। जिसमें हमें देखने को मिलता है कि कोर्ट में जाकर विजय अपने स्टेटमेंट से बदल जाता है। कोर्ट में वो कहता है कि पुलिस उसे डरा धमका कर ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया है। वहीं कोर्ट में जो रिपोर्ट सबमिट की जाती है डीएनए टेस्ट की, वो सेम की नहीं होकर किसी और की होती है, इसलिए विजय को कोर्ट के द्वारा छोड़ दिया जाता है। मूवी के क्लाइमैक्स में हमें देखने को मिलता है कि Akshaye Khanna और जज की बातचीत होते हुए, जिसमें Akshaye Khanna कहते हैं कि सारे सबूत हमारे सामने होते हुए भी हम विजय सलगांवकर का कुछ नहीं कर सकते। फिल्म के बीजीएम की बात करें तो वो मूवी सस्पेंस और थ्रिल के साथ में अच्छे से सुनने को मिलता है। गाने भी अच्छे हैं जो कनेक्ट कर जाते हैं मूवी के साथ। इस फिल्म की मुख्य भूमिका में Ajay Devgn, Tabu, Akshaye Khanna, Shriya Saran है। सभी कलाकारों ने अपना काम अच्छे से निभाया है। फिल्म थ्रिल और सस्पेंस के साथ वन टाइम वॉच है। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।